साथियों नमस्कार। अभी सुबह मैंने एक पोस्ट डाली थी कि नौ बजे लाइव आऊँगा, जो जौनपुर में घटना हुई है उसको लेकर के। तो चाहूँगा साथियों जल्दी से जल्दी ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़िए, ताकि इस घटना की जो सच्चाई है उसको मैं आपको बता सकूँ कि आखिर क्यों जो है इस तरह से प्रशासन इस घटना की जो जो वास्तविक तथ्य हैं उनको क्यों छुपा रहा है ये प्रशासन। इसको जानने के लिए हम लोगों को जल्दी से जल्दी जुड़िए लाइव वीडियो के साथ, और बहुत आवश्यक है क्योंकि समाज के ऊपर जो ये अत्याचार उत्तर प्रदेश में जो पिछड़ा और अति पिछड़ा जो वंचित समाज है जिसका कोई जल्दी सुनने वाला नहीं है, उसको जो है हर तरफ प्रताड़ित किया जा रहा है, तड़पाया जा रहा है। जल्दी से जुड़िए आप लोग ताकि आप लोगों को मैं उस घटना की जो सच्चाई है उसके परिजनों से मेरी बात हुई है, जो नेहा नाम की बिटिया थी समाज की, उसको किस तरह से इन दरिंदों ने कितनी दर्दनाक मौत दी है उस वो मैं आपके सामने बताने जा रहा हूँ। कृपया आप लोग आइए, जुड़िए और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए सभी लोग। क्या इस घटना के पीछे कोई राजनीतिक साजिश की भी बू आ रही है क्या? गंदी राजनीति करने वाले कुछ लोग क्या बचाने का प्रयास कर रहे हैं? आखिर पुलिस की जो भूमिका है वो इतनी संदिग्ध क्यों है इसमें? सरकार का भी दोष है इसमें। सरकार आखिर जो प्रशासन है वो उचित कार्रवाई, सही कार्रवाई या कोई भी पीड़ित है, किसी भी प्रकार का अपराध उसके साथ हो रहा है, अत्याचार उसके साथ हो रहा है, उसके लिए जो उचित न्यायिक व्यवस्था बनाई गई है उस व्यवस्था के हिसाब से क्यों नहीं काम करती है, क्यों नहीं केस दर्ज करती है?
बहुत सारे समाज के शुभचिंतक भी हैं, जो बड़े बड़े नेता हैं, ये लोग आखिर चुप्पी क्यों साधे हैं इस मैटर पर? इनको तो खुल करके सामने आना चाहिए, बोलना चाहिए, जो समाज की राजनीति करते हैं। समाज का वोट बटोर के बड़ी बड़ी पार्टियों में बैठ करके राजनीति कर रहे हैं। बेच देते हैं अपना ज़मीर जो है। जहाँ जहाँ भी समाज पर अत्याचार हो रहा है, कहीं भी उस तथाकथित पार्टी के नेता पूरा परिवार कहीं नज़र नहीं आता है। ऐसे लोगों को समाज इतनी तवज्जो दे देता है और उसी का ये लोग नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं। समाज तो अभी अशिक्षित है, समझदार नहीं है, उसको कोई जानकारी नहीं है। इसलिए ऐसे लोगों को शुरू करते हैं साथ। बहुत सारे लोग जो है, सुबह का समय है, बिज़ी भी होंगे। अब मैं बताता हूँ आपको आखिर में हुआ क्या है। अभी सुबह सुबह मेरी बात हुई है जो मृत लड़की है नेहा, उसके मामा जी से। श्यामजीत नाविक नाम है उनका। उन्होंने मुझे जो बताया है और जो कल उस आरोपी जो विनय पाठक है, उसका जो बयान आया है, उसमें ज़मीन आसमान का अंतर है। उसके बयान से तो सिर्फ वही, क्योंकि उसने अपना आरोप जो है, जो उसने किया है, उसको कबूल कर लिया है, इसलिए आरोपी सिर्फ वही नज़र आ रहा है लोगों को। लेकिन इसमें आरोपी कई लोग हैं मित्रों, मैं बताता हूँ कैसे। घटना की शुरुआत होती है जिस दिन की घटना, जिस दिन जिस रात की है, उनतीस तारीख की, उसके तीन दिन पहले। ये जो लड़का है विनय पाठक, ये लड़की के दादी के नंबर पर और लड़की के नंबर पर फ़ोन करते रहते थे। लड़की का जो पिता है उसको फ़ोन करते रहते थे, बीस बीस तीस तीस बार फ़ोन करते थे और जब फ़ोन रिसीव होता था तो कहते थे गलती से लग गया, रॉन्ग नंबर है। फिर लड़की के पिता कहते हैं कि अरे भाई रॉन्ग नंबर है तो बीस बीस बार रॉन्ग नंबर लगता है तुम्हारा, एक बार हो गया, दो बार हो गया, बीस बीस बार तुम्हारा रॉन्ग नंबर लग रहा है। उस चीज़ को लेकर के गाली गलौज होती है लड़की के पिता और विनय पाठक में। इसीलिए मेरा, मैंने जो एप्लीकेशन डाला था उसमें जो तीन नंबर थे, मैंने ट्विटर पर ये कहा था कि इन तीनों नंबरों की कॉल रिकॉर्ड चेक की जाए, ये नंबर कहाँ से ऑपरेट हो रहे थे, इनकी लोकेशन उस समय क्या थी, कॉल रिकॉर्डिंग इनकी निकाली जाए। लेकिन आगे क्या हुआ है, प्रशासन ने क्या किया है, ये सबके सामने है।
गाली गलौज होती है लड़की के बाप से। उसके बाद उनतीस तारीख का जो दिन था, जो रात थी, उस दिन लड़की की दादी का जो नंबर था उस पर गंदे गंदे अश्लील मैसेज आते हैं, लड़की के नंबर पे अश्लील मैसेज आते हैं। रात में जो लड़की का भाई है, छोटा वाला सात साल का है, उससे एक बड़ा भाई है ग्यारह साल का। छोटे वाला भाई उसके साथ सोया हुआ था, सात साल वाला, और बगल में उसकी माताजी भी सोई थी। दो लोग आते हैं रात में मुंह पर गमछा बांध के, लड़का बताता है सात साल वाला। दो लोग आते हैं जिनके मुंह नहीं देख पाता है वो, उसका जो है मुंह गमछे से बंधा हुआ था दोनों का। वो दोनों एक उसका मुंह बंद कर देता है और दोनों फिर उसको उठा ले जाते हैं। बगल में 200 मीटर की दूरी पर एक झाड़ी है, बाग टाइप का है, वहाँ झाड़ी है, झाड़ियाँ हैं। वहाँ एक पहले से इंतज़ार कर रहा होता है। तीन लोग होते हैं इस हत्या के पीछे। कल हमारे क्रांतिकारी भाई समाज सेवी दीपक निषाद जी भी गए थे वहाँ से, उसके लड़की के घर गए थे। वो जो स्थिति उन्होंने जो जानी है, जो उनको पता चला है, वो बहुत ही भयावह है। अब मुझे समझ में नहीं आता है कि आखिर अब अपने ही देश में अगर किसी लड़की के साथ अत्याचार हो रहा है तो उसके साथ उसकी जाति देखकर क्यों उसके साथ हम लोग वैसा व्यवहार करते हैं। आखिर जो सामान्य वर्ग के लोग हैं वो अन्य जो वर्ग है, पिछड़ा वर्ग है, अनुसूचित जाति है या अनुसूचित जनजाति है, उसके चाहे आदमी हो चाहे औरत हो, अगर उसके ऊपर अत्याचार होता है तो ये लोग आवाज़ नहीं उठाते हैं, बिल्कुल नहीं बोलते हैं यार। और S C S T O B C वाले उनके पीछे पड़े रहते हैं, कोई चीज़ हो जाती है तुरंत उनका झंडा उठा लेते हैं। S C S T O B C वालों, अभी भी समय है, सुधर जाओ, समझो तुम्हारे साथ किस तरह की राजनीति हो रही है। मैं घटना बता रहा था, घटना बता देता हूँ, उसके बाद धुलाई करता हूँ। लड़की को ले जाते हैं, उसके साथ चूंकि लड़की को लड़की के पिता ने सुबह लोक लज्जा और कुछ लोगों द्वारा बरगलाने के कारण सुबह जो है उसकी उसका अंतिम संस्कार कर दिया, इसलिए पोस्टमार्टम रिपोर्ट नहीं आ पाई, उसका मेडिकल नहीं हो पाया, जिसकी वजह से रेप की पुष्टि नहीं कर पा रहे लोग। लेकिन विनय पाठक ने कल जो बयान दिया है ना, वो बयान बिल्कुल पुलिस द्वारा रटा रटाया बयान है भाई साहब। उसके पहले जो हुआ था वो सुनिए। वहाँ गए, वहाँ तो हत्या कर दी। उस लड़की का फ़ोन भी एक नंबर गायब है, वो नंबर भी, मोबाइल भी गायब है, अभी तक मिला नहीं है, ठीक है।
सुबह लड़की की लाश जब लड़की की माँ को मिलती है तो हाय तौबा मच जाता है। प्रधान को सूचना मिलती है, वहाँ का प्रधान यादव है, उसको भी शर्म आनी चाहिए कि उसके गांव में एक बच्ची की दर्दनाक हत्या कर दी जाती है, उसके साथ गलत काम कर दिया जाता है, तीन लोग मिलकर उसकी हत्या कर देते हैं। और ये डरपोक ऐसे प्रधानों को तो प्रधान बनना ही नहीं चाहिए, डूब कर मर जाना चाहिए। लाइव पर बोल रहा हूँ ऐसे प्रधानों को। आखिर उसके गांव में अगर एक बच्ची की हत्या हुई है, एक शव मिला है, तो उसने पुलिस को सूचना क्यों नहीं दी? क्यों नहीं बताया पुलिस को? लड़की का गला जो है गमछे से बंधा हुआ था। उसके पिता ने उसके गले से गमछा जब हटाया तो प्रधान ने कहा, अब तो तुम्हारा हाथ का निशान इसके गमछे पे आ गया, तुम ही फंस जाओगे। उसने इतना डराया धमकाया लड़की के बाप को कि लड़की का पिता जो है वो डर गया बेचारा। और आनन फानन में गांव वालों ने भी ये कहा कि अरे हाँ, आप ही फंस जाएंगे, मतलब अपनी लोकल लैंग्वेज में तू ही फंस जीबा, तोहार हाथे का निशान ओकरे गमछा पे पड़ गइल बा। आनन फानन में लड़की की अंत्येष्टि कर दी जाती है, अंतिम संस्कार कर दिया जाता है, सबूत खत्म कर दिया जाता है वहीं पे। उसके बाद लाश मिलती है, सब कुछ हो जाता है, पुलिस आती है, स्वयं एसपी आते हैं वहाँ पर। लड़का उनके सामने सारी जो घटना रहती है उसको कबूल करता है, सब कुछ बताता है कि कैसे उन लोगों ने हत्या की, कैसे उसको घर से ले गए। ठीक है, जब उस लड़की को घर से उठाकर ले जा रहे थे मुंह बंद करके, तो छोटा वाला भाई भी जग गया था। उसको इन लोगों ने धमका दिया, डरा दिया। वो छोटा बच्चा सात साल का डर गया। वो बोला कि अगर तुम कुछ बोलोगे तो तुम्हें भी जान से मार देंगे, तुम्हें भी उठा ले जाएंगे। बच्चा डर के मारे सो गया, कुछ बोल नहीं पाया। बगल में माँ सो रही थी लेकिन फिर भी कुछ नहीं बोल पाया। और ये लोग, ये चूतिए, ये राजनीति कर रहे हैं, इस पे उनको बचा रहे हैं। इनको मालूम नहीं है कि समाज इस समय कितने क्रोध में है। अगर सड़कों पर निकल गया ना तो कुर्सी के चारों पाए तोड़ देगा। जो जिस कुर्सी पर बैठकर राजनीति कर रहे हो ना तुम, उस कुर्सी में आग लगा देगा, तुम्हारी सारी राजनीति खत्म हो जाएगी। शर्म नहीं आती है सालों तुम लोगों को। एसपी साहब आते हैं तो लड़का जो विनय पाठक है, घटना बताता कि कैसे कैसे उसको उठा के ले गए, सब कुछ किए। वहाँ उसकी बात को रिकॉर्ड नहीं करने दिया जाता है किसी को, ताकि जो बता रहा है इसके बयान को बाद में बदला जा सके। क्या इस पे जांच नहीं होनी चाहिए? उच्च स्तरीय जांच की जरूरत नहीं है? प्रधान क्या दोषी नहीं है इसमें?
आखिर प्रधान ने पुलिस को नहीं बताया तो प्रधान दोषी नहीं है कि उसके गाँव में ऐसी दुर्घटना हुई है? तो उसको बताना चाहिए ना पुलिस को। क्यों नहीं बताया उसने? प्रधान भी दोषी है। उसके साथ जिन दो लोगों को पकड़ा गया था, पुलिस जिनको छोड़ दिए दो लोगों को, वो लोग भी दोषी हैं। दो पाठक, दो ब्राह्मण समाज के हैं और एक क्षत्रिय समाज का लड़का है। एक को तो पकड़ लिया, उसने कबूल कर दिया है, उसका बयान बदलवा दिया, अफेयर दिखा दिया और लोगों को, दो लोगों को छोड़ दिया। क्यों कर रहे हो ऐसा? तुम्हारी बहन बेटियों के साथ ये होता तो क्या तुम ऐसे ऐसे मान जाते? परमात्मा ना करे कि किसी और बहन बेटी के साथ ऐसी घटना हो। अभी चार तारीख को ये निषाद पार्टी वाले गए थे, सुना था मैंने, समाज के शुभचिंतक बने हैं धारी पार्टी के गोद में। ये चार तारीख को गए थे, वहाँ चारपाई भी बैठ के फोटो खिंचा के आए हैं और पीड़िता की माँ शायद जमीन पर बैठी है। अभी तक क्या किया है इन्होंने? इन्होंने अपने चैनल पे दिखाया है, बताया है कि उस लड़की का लड़के के साथ डेढ़ साल से अफेयर था। अबे अफेयर था तो जान से मार देगा, हैं? अफेयर था और लड़की दबाव बनाती थी शादी का, इसलिए उसने ऐसा किया, ये है वो है। देश भर का है तो हत्या ना। क्यों राजनीति करते हो यार ऐसे मुद्दों पर? साले तुमको चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए। कल और भी दीपक भाई भी गए थे, उन्होंने हकीकत जो है वहाँ की जानी उसकी माता से, पिता से, उसके मामा से। मेरी अभी सुबह उसके मामा से बात हुई, उन्होंने ये सब बताया है यार कि घटना ये है वास्तविक और कैसे बरकराया जा रहा है इसको। दो आरोपियों को छोड़ दिया जा रहा है। इसकी जो एप्लीकेशन इसके घर वालों ने दिया है लड़की के, उस एप्लीकेशन के तहत कार्रवाई होनी चाहिए। वो तीनों जो नंबर है उसको ट्रैक करना चाहिए, उसको उसके सारे कॉल रिकॉर्ड को चेक करना चाहिए, कहाँ कैसे मैसेज गया, किसको कॉल गया, सारी कॉल रिकॉर्डिंग सुननी चाहिए। आरोपी इसमें कई हैं। और कल दीपक भाई गए थे ना वहाँ पे, कोई बीपी सरोज करके मछली शहर का सांसद है कोई, शायद बीजेपी से है, वो गया था। सामने ही दीपक भाई जब पहुंचे उसके कुछ देर के बाद पहुंचा। क्या कहता है लड़की का पिता, कहता है साहब हमरे लड़की के संगे ऐसा ऐसा हो गल, ऐसा ऐसा कांड हो गया, बलात्कार हो गया। तो डांट देता है, कहता है कहीं कोई बलात्कार नहीं हुआ, मेरी एसपी से बात हुई है, सिर्फ हत्या हुई है। ऐसे ऐसे जनप्रतिनिधि होते हैं, बात नहीं सुनता है तुम डांटते हो, हैं? लानत है तुम पर यार। कैसे जनप्रतिनिधि कैसे बन गए तुम, शर्म नहीं आती है?
जांच करने की बजाय उसको सांत्वना, शोर मचा रहा है, अरे यार इनको आवास नहीं मिला, आवास दिलाओ, ये करो वो करो। आवास देने गए हो तुम इस समय, उसको न्याय चाहिए। अगर इसकी उच्च स्तरीय जांच नहीं होती है तो ये समाज पूरा सड़कों पर निकलेगा इसी लॉकडाउन में, न जान लीजिए। बहुत आक्रोश है योगी जी, अगर आप तक मेरी बात पहुंचे तो सुन लीजिए। इस समाज को आपने चुनाव से पहले वादा किया था ना, सत्रह परसेंट आरक्षण दे, सत्रह जातियों को आरक्षण देने के लिए वोट लिया आपने ना, सत्ता भी आपको दी, बहुत प्यार करता है ये समाज आपको, राम और निषाद राज की गाथा गाता है, लेकिन उसके लिए क्या किया आपने? गोरखपुर में दो बंदों की हत्या हो जाती है, सुल्तानपुर में एक हमारे बड़े भाई हैं, उनकी ज़मीन पर प्रधान जो है ज़बरदस्ती कब्जा करवा रहा है। मुझे समय नहीं मिल पा रहा है कि मैं उसका लेटर जो है या ट्वीट पर ट्विटर ट्वीट पर ट्वीट करूं या आयोग को भेजूं। जौनपुर में हत्या होती है, उत्तर प्रदेश में हर तरफ तो ऐसे कितने कांड हो रहे हैं डेली के डेली। कौन सी कानून व्यवस्था सही है आपकी? बेटियों पर सबसे ज़्यादा अत्याचार हो रहा है। एक हाथी मरती है तो उसके लिए सभी लोग सब आह वाह करने लगते हैं, हाथी को मार दिया, बम मार दिया, गोला मार दिया। क्या जानवरों से कम हैसियत है क्या इंसानों की? हाँ, इंसान इंसानों की कोई औकात नहीं है क्या? ये बंदर, बंदरों को मारने पे एक हज़ार का इनाम दिया गया है, उधर दिया जा रहा है, तब कहाँ सबकी जा रही है? रोज गाय बकरी मुर्गे मछलियाँ काटे जा रहे हैं, तब जीव हत्या नहीं हो रही है। मैंने एक पोस्ट भी डाली थी कि अगर हाथी को बम मारने से जो गुनाहगार बन जा रहा है, तो हाथी का सर जिसने काट के आदमी के शरीर पे फिट किया था, वो भगवान कैसे हो सकता है? वो गुनाहगार नहीं है? उसको भगवान बना दिया आप लोगों ने। कानून व्यवस्था संभालिए योगी जी। प्रधानमंत्री जी भी हैं, क्या कहें, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा दिया, लेकिन हर तरफ जो है बेटियों के साथ अत्याचार हो रहा है, हैं? बलात्कार करके मार दिया जा रहा है, और ऊपर से इनका पुलिस प्रशासन इतनी लापरवाही, इतनी कामचोरी।
संभल जाइए आप लोग। और अगर उस लड़की को न्याय नहीं मिला तो आक्रोश झेलने के लिए तैयार रहिए। उच्च स्तरीय जांच उसकी होनी चाहिए। उसमें जितने आरोपी हैं सभी आरोपियों को होनी चाहिए। हम फांसी की ऑनलाइन डिमांड कर रहे हैं, मांग कर रहे हैं। अगर फांसी नहीं मिली तो ये समाज अपने क्रोध से जब बाहर आएगा ना, सरकार की चूल्हे हिल जाएंगी, कुर्सी के चारों पाए को तोड़ देंगे हम। हमारे वोटों से ही, इस जनता के वोटों से ही आप जो है सत्ता में बैठे हो, सांसद विधायक बने हो, मुख्यमंत्री बने हो सभी लोग। आप लोगों की संवेदनाएं मर क्यों जा रही हैं यार? हमें आके बोलना पड़ रहा है, हम क्या हैं? हमें लाइव पे आके बोलना पड़ रहा है, गुहार लगानी पड़ रही है। इसमें तो आप लोगों को पिछड़ों के मसीहा अखिलेश यादव जी भी हैं, उनको भी देखना चाहिए ना। बहन मायावती कहाँ गई, कहाँ गए लोग? केवल वोट के समय। निषाद समाज, मछुआरा समाज पूरे देश में पीड़ित है और सबसे ज़्यादा जनसंख्या इस देश में मछुआरों की है, इतना जान लो। जिस दिन ये एक प्लेटफॉर्म पे आ गए ना, सत्ता में कोई दिखे उखेगा नहीं। तुम लोग बांका ले जाते हो ना इनको, कभी धर्म के नाम पे डरा देते हो, कभी जात के नाम पे इनको दुत्कारते हो। अरे तुम लोगों से ऊंचा स्वाभिमान है इस समाज का, मछुआरों का। ये अपना जमीर गिरवी नहीं रखते जल्दी। तुम लोग तो बिक जाते हो चंद टुकड़ों पे यार, बिक जाते हो तुम लोग चंद टुकड़ों पे, शर्म नहीं आती है। बहुत ही हिम्मती, बहुत ही स्वाभिमानी समाज है ये। पहले जब यातायात के साधन नहीं थे ना, उस समय देश सोने की चिड़िया कहलाता था। सारे यातायात के साधन इन मछुआरों नाविकों के भरोसे ही चलते थे, नौकायन द्वारा। आ रहा समझ में? उस समय देश सोने, आज एरोप्लेन है, रेलगाड़ी है, सब कुछ है, पानी का जहाज है बड़ा बड़ा, लेकिन फिर भी अर्थव्यवस्था गर्त में जा रही है। राजनीति ना करो देश के लोगों के साथ यार, और जिसके साथ अत्याचार हो रहा है उसके साथ तो मत ही करो, नहीं तो ऐसे में तो डूब के मर जाना चाहिए तुमको। हमारी ये मांग है, अगर उसकी उच्च स्तरीय जांच नहीं होगी, सीधे सीधे सुन लीजिए, अगर उच्च उच्च स्तरीय जांच नहीं होगी तो हम लोग इस पैंडेमिक में, कोरोना पैंडेमिक में घर से बाहर निकलने को, सड़कों पर उतरने को मजबूर हो जाएंगे। सुन लीजिए, और पूरे उत्तर प्रदेश क्या पूरे भारत में सरकार को काले झंडे दिखाएँगे, मुर्दाबाद करेंगे। और अगर उन दो, उन तीनों को जो आरोपी हैं, साथ में उस प्रधान को भी सजा नहीं मिलती है तो प्रधान को तो पहले उठा के उसको चार डंडे मारने चाहिए। ऐसे ऐसे प्रधान कैसे बन जाते हैं यार, जिनके ऊपर पूरे गांव की जिम्मेदारी है, उनके गांव में कोई किसी की हत्या हो जाती है और वो बरगलाते हैं उसके घर वालों को, डराते हैं। क्यों डराते हो भाई? गलती समाज की भी है, समाज सुधरता नहीं है जल्दी अपना, इसको भी जागने की जरूरत है, नहीं तो इसी तरह अत्याचार हत्याएं तुम्हारे साथ होता रहेगा, लूट बलात्कार होता रहेगा तुम्हारे साथ। अभी भी समय है, ये जो टटपुजिए नेता है ना, पहचान करो इनकी, धक्के मार के भगाओ इनको, धक्के मार के। घर पे आते हैं ना जब मांगने वोट, जूते से स्वागत करो इनका। जो तुम्हारे दुख में समय ना दे, दुख में साथ ना दे तुम्हारा, उनको वोट कैसे देते हो यार? वोट की, अपने वोट की कीमत पहचान लो तुम लोग। एक वोट से ही प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री बनता है, वो कड़ी जुड़ती है तो वो मुख्यमंत्री बनता है, प्रधानमंत्री बनता है। वोट सही जगह दोगे तो सही रहेगा, नहीं तो इसी तरह अत्याचार होता रहेगा। बहुत ही दर्दनाक मौत दी है इन दरिंदों ने। ये जो विनय पाठक हैं और जो ये शायद राहुल पाठक नाम है दूसरे का, और एक जो ठाकुर है उसका कोई दूसरा नाम है, नाम मुझे नहीं अभी याद आ रहा है। लेकिन तीनों को सज़ा मिलनी चाहिए और प्रधान को भी मिलनी चाहिए। सीधा सा मतलब है बस, और कुछ नहीं चाहिए। सांत्वना तो बिल्कुल देना ही मत कोई। सांत्वना देने से अच्छा है चुल्लू भर पानी लो ऐसे, उसमें नाक डाल के डूब के मर जाओ, ठीक है। सांत्वना नहीं चाहिए, पैसा भी नहीं चाहिए तुम्हारा, क्योंकि तुम्हारे पैसे से वो बहन, वो बिटिया वापस नहीं आएगी। फांसी होनी चाहिए जितनी जल्दी हो, फास्ट ट्रैक कोर्ट में ये मुकदमा जाना चाहिए। फास्ट कोर्ट ट्रैक इसका फैसला सुनाए जल्द से जल्द। जितने भाई मेरे लाइव अभी देख रहे हैं, देख रहे थे और देखेंगे, वो इसकी डिमांड करें, इसको शेयर करें और मांग करें कि फास्ट ट्रैक कोर्ट में वो मुकदमा चले और उनको जल्द से जल्द फांसी की सज़ा हो। जितने भी तथाकथित नेता हैं, बोरिया बिस्तरा अपना बांधे सालों, शर्म आनी चाहिए तुमको यार, राजनीति करते हो ऐसे मुद्दे पर। तुम्हारी बहन बेटियों के साथ होगा तो क्या होगा?
लड़के का बयान आप सुनोगे ना, जो छोटा भाई है उसका बयान सुनोगे ना तो रोने लगोगे। आखिर पुलिस क्यों दबा रही है? पुलिस का इसमें क्या फ़ायदा है? हुँ? इस मुद्दे को पुलिस क्यों इस तरह से टाल मटोल कर रही है, क्यों दबा रही है? और उन दोनों को क्यों छोड़ा गया? उन दोनों को क्यों छोड़ा गया बिना जांच के? एप्लीकेशन देखा होगा आपने, उस एप्लीकेशन में जो नंबर हैं उनको सर्विलांस पे लगाइए, उसकी जांच कीजिए, कॉल रिकॉर्ड ट्रैक कीजिए, जो भी आरोपी हैं उनको पकड़िए, उनको फांसी दीजिए। फांसी से कम तो नहीं चाहिए। और ये तो ठीक है, ये घटना मैंने बता दी। अभी आप जानते हो भारत का माहौल कैसा है, हैं? अभी कोई सामान्य कैटेगरी की अगर लड़की के साथ ये घटना हो जाती है और उसके अपराधी अगर छोटी कैटेगरी के, छोटी O B C S C S T के होते ना, तो आग लग जाती, बवाल हो जाता, हिंदू धर्म खतरे में हो जाता। समझ रहे हो ना? पूरे देश में मोमबत्ती लेके और बैनर पोस्टर लेके सब लोग सड़कों पर निकल जाते। ये इस लड़की की जाति देखकर तुम लोग ऐसा कर रहे हो क्या? हैं? इसी से पता चलता है कितना जातिवाद है, कितने सामान्य वर्ग के लोगों ने उस लड़की के लिए न्याय की आवाज़ अपने सोशल मीडिया हैंडल, चाहे फेसबुक हो चाहे ट्विटर हो, कहीं भी डाली हो, किसी ने डाली है? और ये S C S T O B C वाले, कहीं किसी लड़की का बलात्कार होता है या उसके साथ गलत कुछ होता है, कोई घटना घटती है, तो उसके लिए न्याय मांगने लगते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मत मांगो, लेकिन ज़रा ध्यान दो कि तुम और तुम्हारे घर वालों के साथ जो अत्याचार होता है उस पर कौन आवाज़ उठा रहा है तुम्हारी, कितने सामान्य वर्ग वाले आ रहे हैं। समाज ऐसा होना चाहिए कि सभी लोग एकजुट हों, किसी पर भी अत्याचार हो, छोटा हो बड़ा हो। तो पहली बात तो ये जाति व्यवस्था बनाने वालों के मुंह पर मैं लाइव अभी थूक रहा हूँ। जाति व्यवस्था बनाए, क्यों बनाई भाई? कहते हो हिंदू हैं, हिंदू हैं तो जाति क्यों है? सभी लोग शादी करें एक दूसरे में, जन्म से श्रेष्ठ बनते हो, हैं? मुंह से पैदा हुए हो। अबे मुंह से कैसे कोई पैदा होता है? शर्म नहीं आती है। सुबह बात कर रहा था, अभी मैं समय नहीं मिल पाया, मैं क्या बताऊं। मामा ने उसके जो जो बातें मुझे बताई है ना, वो बातें सुन लोगे ना रिकॉर्ड की है मैंने, रिकॉर्ड करके रखी है, उसको भी मैं अभी सोशल मीडिया पे कहीं ना कहीं डालूँगा किस तरह की घटना हुई है। और मैं लिखने जा रहा हूँ एप्लीकेशन, जो करना है करो आप। अगर उसको न्याय नहीं मिला और सारे आरोपियों को फांसी नहीं हुई तो फिर आंदोलन छिड़ेगा, इस बार भयंकर छिड़ेगा। जिम्मेदार कौन होगा? प्रशासन होगा, शासन होगा। अपनी पुलिस को सही करो योगी जी, कानून व्यवस्था की दुहाई देते हो ना, कानून व्यवस्था हमारी बहुत अच्छी है, समय से सब कुछ हो जाता है, सही करो इसको। ये पुलिस वालों को थोड़ा टाइट करो, जितने आरोपी हैं उनकी जांच करे, खोज करे और सबको सजा दे, नहीं तो आज से सोशल मीडिया पे थूथू शुरू होने वाली है। अब बताओ आप लोग भाई, ऐसे कैसे होगा? ये सच्चाई है और सच्चाई को लोग छुपा रहे हैं। हत्या हुई है, उसके साथ गलत काम किया है उन दरिंदों ने, उन दरिंदों को फांसी होनी चाहिए, बस और कुछ नहीं। कुछ बयान, लड़के का बयान, उसकी माता का कुछ वीडियो फोटोग्राफ्स अभी मैं एक पोस्ट में शेयर करूंगा, उसके बयान को भी आप लोग सुनिएगा बखूबी। ऑडियो रिकॉर्डिंग भी सो अभी वायरल करता हूं मैं, फेसबुक पर डालता हूं, शेयर करिए जम के आप लोग। ये आवाज़ दबनी नहीं चाहिए। अगर आप समाज से अपने थोड़ा सा भी प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं, और इसमें जाति धर्म की बात नहीं होनी चाहिए इस तरह की घटनाओं में, या कहीं भी जाति धर्म की बात नहीं होनी चाहिए यार। कब उठेंगे? इक्कीसवीं सदी चल रही है और अभी हम लोग उसी जाति और धर्म में फंसे हुए हैं। बेटी किसी की भी बेटी होती है, कोई जाति नहीं होती उसकी, कोई भी किसी की जाति नहीं होती है यार। ये तो बना के केवल बेवकूफ़ बनाया गया हम लोगों को, समझो इसको। जातिवाद से, धर्मवाद से बाहर निकलो, इंसान बनो। इंसान बनोगे तो सभी के सुख दुख का तुमको भान होगा, उसके सुख दुख से तुमको असर पड़ेगा, किसी के दुख में तुम शरीक हो पाओगे। इंसान बनो, जातियों से बाहर निकलो।
बहुत सारे S C S T O B C के मामले कई सालों से चल रहे हैं। जानते हैं क्यों वो सॉल्व नहीं हो रहे हैं? क्योंकि उसको सॉल्व करने वाली जो कुर्सी है ना, उस पर ये तथाकथित ऊँची जाति वाले लोग बैठे हैं। ऊँची जाति वाले जो कभी नहीं चाहते कि S C S T O B C वाले थोड़ा सा भी आगे बढ़ें, उनका कोई भी कोर्ट कचहरी का मामला हो वो सॉल्व हो। S C S T O B C का जो समाज है ना, उसमें शिक्षा की बहुत बहुत भारी कमी है। अशिक्षित है सब लोग, जानते ही, पढ़े लिखे ही नहीं है। अगर पढ़े लिखे वो जो बेचारी नेहा है, नेहा थी, उसके पिता जो थे, अगर थोड़ा सा भी जागरूक होते, पढ़े लिखे होते तो प्रधान बरगला देता। उसके मृत शरीर को ऐसे ही अंतिम संस्कार हो जाता उसका, नेहा का, बिना पोस्टमार्टम किए, बिना मेडिकल किए, कुछ भी। है शिक्षा की कमी थी ना, जानकारी नहीं थी। जानकारी इकट्ठा करनी होगी हम लोग को। हमें अपना अधिकार जानना होगा कि हमारे साथ अगर कुछ गलत हो रहा है तो हम उसके लिए कहाँ कहाँ क्या क्या अधिकार, क्या क्या मांग उठा सकते हैं, कहाँ किसको लेटर भेज सकते हैं। इस तरह की घटनाओं पे ज्ञापनबाजी से बचिए। ज्ञापन व्यापन से कुछ होता नहीं है। देखा ना आपने, अफेयर दिखा दिया आसानी से, कितने आसानी से अफेयर दिखा दिया। लेकिन जब वहाँ आप पहुँचेंगे ना, तब आपको पता चलेगा कि वो क्या था। घटना की सच्चाई तब आपको पता चलेगी। एक को आरोपी बना दिया, दो को छोड़ दिया, क्या है यार ये तथाकथित राजनीति करने वाले जो है राजनीति से बाज नहीं आ रहे हैं। साथियों, ये सच्चाई है, इसको स्वीकार करना होगा हम लोग को। और ये जो घटना हुई है इसके लिए आवाज़ बुलंद करनी होगी। तब बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का मेरे साथ जुड़ने के लिए और उस घटना को जानने के लिए। अब जो घटना आप जान गए हैं, इस घटना के बिना पर आप जो है अपनी आवाज़ को बुलंद करिए सोशल मीडिया पर। और अगर दोषियों के ऊपर कड़ी कार्रवाई नहीं होती है ना, तो फिर तैयार रहिए सड़क पर उतरने के लिए। धन्यवाद।